कि फिर मेरे सर पे कड़ी धूप की बौछार गिरी, मैं जहां जाके छुपा था वहीं दीवार गिरी। लोग किस्तों में मुझे कत्ल करेंगे शायद, सबसे पहले मेरी आवाज पे तलवार गिरी। साथियों, जब जब नस्लों को कत्ल करने के मंसूबे बनते हैं तब तब आवाजों को कत्ल करने की साजिशें पहले की जाती हैं। आइए इस मुश्किल दौर में एक ऐसे shayar को बुलाऊं जो आपके दिल के जज्बात को समझता है, उन्हें अपनी आसान लफ्ज़ों में, अपने आंसुओं से लिखी जाने वाली shayari में पिरोता है और लफ्ज़ों से तस्वीरें बनाकर आपकी खिदमत में पेश करता है। ये कमाल अगर देखना है तो मेरा साथ दीजिए। मैं आवाज़ देने जा रहा हूं महाराष्ट्र के एक अदबी और तहजीबी शहर भुसावल से आने वाले मेहमान shayar जनाब हामिद भुसावली से कि वो तशरीफ़ लाए और अपने खूबसूरत कलाम से नवाजें। जनाब हामिद भुसावली।
अस्सलाम वालेकुम। जज़ाक एक मिनट, एक मिनट, मुझे मुझे कुछ बोल लेने दें। एक मिनट मेरी बात, एक जुमला सुनिए, गौर से सुनिए, एक जुमला सुनिए गौर से। एक मिनट बेटा, एक मिनट, एक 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 जुमला सुनो। अरे मैं आपकी तारीफ करना चाह रहा था कि पिछले बरस जो मैंने आप में urdu का ज़ौक़ देखा था उसमें सौ परसेंट इजाफा देख रहा हूँ आज। ये एक जुमला कहना था मुझे। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ रिजवान साहब, रियान भाई का, हमारे मुमताज़ भाई और नूर भाई का, कि उन लोगों ने मुझे इस काबिल फिर समझा कि पिछले साल के बाद इस साल भी मुझे आप लोगों से मिलाने का मौका दिया। मैं बहुत दिली शुक्रिया अदा करता हूँ। मतला हाजिर करता हूँ, मुलाजा कीजिएगा कि दूरियाँ अच्छी हैं। देखो, मैं 21 बरस मैंने urdu स्कूल में पढ़ाया बेटा। जब मैं पढ़ाता था तो बच्चे शोर नहीं करते थे, वो सिर्फ सुनते थे, लेकिन जब मेरी बात खत्म होती थी तब वो तालियां बजाते थे। दूरियां अच्छी हैं लेकिन इस कदर अच्छी नहीं। दूरियां अच्छी हैं लेकिन इस कदर अच्छी नहीं, आप हमसे बेखबर हैं ये खबर अच्छी नहीं।
दूरियां अच्छी हैं लेकिन इस कदर अच्छी नहीं। आप हमसे बेखबर हैं, आप हमसे बेखबर हैं, आप आप हमसे बेखबर हैं। ये खबर अच्छी नहीं, ये खबर अच्छी नहीं है। तमन्नाई तुम्हारी एक नज़र के हम मगर, है तमन्नाई तुम्हारी एक नज़र के हम मगर, जिस नज़र से देखते हो वो नज़र अच्छी नहीं है। तमन्नाई तुम्हारी एक नज़र के हम मगर, जिस नज़र से देखते हो वो नज़र अच्छी नहीं, वो नज़र अच्छी नहीं। मंजिलों की जुस्तजू अच्छी तो है हामिद मियाँ, जिस डगर पर चल रहे हो वो डगर अच्छी नहीं। बहुत शुक्रिया, नवाजिश करम। बस बस ऐसे ऐसे सुने। देखिए, मैं उन्नीस सौ बयासी में जब दसवीं में था, खुमार बाराबंकवी भुसावल आया करते थे और उनके मुंह से अक्सर मैं एक जुमला सुनता था, वो आप आज को सुना रहा हूँ, मेरा जुमला नहीं है। वो कहते थे खुमार बाराबंकवी शहंशाह ghazal, वो कहते थे कि mushaira सिर्फ वक्त गुजारी का नाम नहीं है, तरबियत गाह है, बगैर स्लेट की स्कूल है, तो इसको स्कूल बनाइए। दाद अच्छे शेर पर दीजिए, ऐसा लगना चाहिए पूरे अट्ठावन मुल्क साठ मुल्क आपको देख रहे हैं, अच्छे शेर पर दाद दो। जमील, जब जब इनकी दाद आए इनको भी कैद करो बेटा। मैं मतला पढ़ता हूँ, मुलाजा करें कि हवा को, रिजवान साहब, हवा को यूं जलाया जा रहा है, हवा को यूं जलाया जा रहा है, दिया खुद ही बुझाया जा रहा है, दिया खुद ही बुझाया जा रहा है, जिसे ठोकर में रखना चाहिए था उसे सर पर बिठाया जा रहा है। बहुत शुक्रिया। हवा को यूं जलाया जा रहा है, दिया खुद ही बुझाया जा रहा है, जिसे ठोकर में रखना चाहिए था उसे सर पर बिठाया जा रहा है, उसे सर पर बिठाया जा रहा है। ये तब्दीली अचानक कैसे आई जो हर वादा निभाया जा रहा। माइक हो रहा है। ये तब्दीली, ये तब मैशर भाई बहुत शुक्रिया, मेरे बड़े भाई मैशर भाई, आबरू है mushaira, नूर भाई और अनवर अमान भाई की, मुमताज़ मैडम की दाद मिल रही, नदीम भाई की।
वाह वाह वाह,
मैं ये सब आपके तुफैल होता है, जब आप तवज्जो से किसी शायर को सुनते हैं तो तमाम शोरा भी उस शायर को उतनी तवज्जो से सुनते हैं। आप कभी भी मुशाहिदा कीजिएगा। एक शेर इसमें सुनाना है मुझे कि हवा को यूं जलाया जा रहा है, दिया खुद ही बुझाया जा रहा है, जिसे ठोकर में रखना चाहिए था उसे सर पर बिठाया जा रहा है। ये तब्दीली अचानक कैसे आई जो हर वादा निभाया जा रहा है, जो हर वादा निभाया जा रहा है। कहाँ है ज़ख्म हामिद और कहाँ पर हमें मरहम लगाया जा रहा।
वाह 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 वाह
कहाँ है जख्म हामिद और कहाँ पर
हमें मरहम लगाया जा रहा है, वाह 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 वाह
जा रहा है, हवा को जलाया जा रहा है।
वाह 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 वाह।
बहुत
रिजवान भाई, गवर्नर साहब की गाड़ी से कुछ मालाएं बच गई हों तो हमें भी दे दीजिए, हम भी अपने शायरों को पहनाते रहेंगे।
हजरात, मैं पढ़ता हूँ मैं पढ़ता हूँ कि दर्द मेरा तू नहीं समझा तो फिर समझेगा कौन।
जी जी इरशाद।
जुड़ना ये आपके काम का मिसरा है कि दर्द मेरा, दर्द मेरा तू नहीं समझा तो फिर समझेगा कौन। दर्द मेरा तू नहीं समझा तो फिर समझेगा कौन। मेरे हक में तू नहीं बोला तो फिर बोलेगा। दर्द मेरा तू नहीं समझा तो
वाह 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 वाह।
दर्द मेरा तू नहीं समझा
हामिद भाई जिंदाबाद जिंदाबाद, क्या अच्छी ghazal छेड़ दी भाई बाबा।
तू नहीं बोला तो फिर बोलेगा कौन, बोलेगा कौन। आईना फिर आईना है, सच्ची बोलेगा हुजूर, झूठ कर कहने लगा तो फिर इसे देखेगा कौन।
क्या कहना। वाह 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 वाह।
आईना फिर आईना है, आईना है, सच ही बोलेगा हुजूर, झूठ कर कहने लगा तो फिर इसे देखेगा कौन, देखेगा कौन।
सच ही बोलेगा हुजूर।
सबसे खूबसूरत शेर सुना रहा है हामिद महाराष्ट्र से रिजवान भाई ने बुलाया है, ये शेर सुन लीजिए बिल्कुल खामोशी से।
इरशाद इरशाद।
दर्द मेरा तू नहीं समझा तो फिर समझेगा कौन, मेरे हक में तू नहीं बोला तो फिर बोलेगा कौन। आईना फिर आईना है, सच ही बोलेगा हुजूर, झूठ कर कहने लगा तो फिर इसे देखेगा कौन। आप आप क्यों खंजर छुपा कर आस्ती में लाए हैं।
हाँ हाँ हाँ, वाह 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 वाह।
मैं पूरी तवज्जो
आप क्यों खंजर छुपा कर आस्ती में लाए हैं?
ये शेर पर पूरी तवज्जो चाहता हूँ। आप आप क्यों खंजर छुपा कर आस्ती में लाए हैं? आप तो मेरे हैं मेरे, आपको रोकेगा कौन?
वाह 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 वाह। हामिद भाई जिंदाबाद।
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। दर्द मेरा तू नहीं समझा तो फिर समझेगा कौन, मेरे हक में तू नहीं बोला तो फिर बोलेगा कौन। आहा
ये ये बुके जो है मैं खुद उठा के लाया हूँ रेहान भाई की तरफ से और रिजवान भाई की तरफ से।
जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया नदीम भाई, अल्लाह सलामत रखे।
हाँ अब धीमे पढ़ता हूं कि दर्द मेरा तू नहीं समझा तो फिर समझेगा कौन, मेरे हक में तू नहीं बोला तो फिर बोलेगा कौन, आई ना फिर आई ना है सच्ची बोलेगा हुजूर, झूठ कर कहने लगा तो फिर इसे देखेगा कौन।
एक बार और पढ़ो भाई।
आप क्यों खंजर छुपा कर आस्ती में लाए हैं, आप तो मेरे हैं मेरे, आपको रोकेगा कौन।
वाह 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 वाह।
मतलब मतलब सुनिएगा, बहुत शुक्रिया अब्दुल कादर 21 बैच और उनके तमाम साथी।
इरशाद।
मतलब सुनिए, मतलब सुनिए कि हासिद लगे हुए हैं।
इरशाद इरशाद अच्छा,
क्या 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 वक्त में चाय आई है, ये चाय ने खैर बहरहाल, कि हासिद लगे हुए हैं, हासिद लगे हुए हैं इसी एक सुराग में।
क्या कहना, वाह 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 वाह।
मैं जो बच्चे उर्दू मीडियम से नहीं है उनके लिए बता रहा हूं, सुराग यानी तलाश करना, खोज लगाना। कि हासिद चाहने वाले नहीं, हासिद लगे हुए हैं। हा रिजवान साहब ये ऐसा लगेगा आपके लिए शेर पढ़ दिया मैंने कि हासिद हासिद लगे हुए हैं इसी एक सुराग में, आता कहां से तेल है इसके चराग में।
हाँ वाह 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 वाह
हासिद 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 लगे हुए हैं इसी एक सुराग में, आता कहां से तेल है इसके चराग में।
वाह वाह वाह। क्या कहना,
दो चार शेर पर उन्हें कुछ दाद क्या मिली, वो Aib Dhundne Lage गालिब में दाग में।
आहा। हाँ वाह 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 वाह।
इन्होंने एक शेर की फरमाइश की थी कि बताएं राज तुमको, थोड़ा आवाज बढ़ा बेटा, बताएं राज तुमको किस लिए हम शाद रहते हैं, खुश, शाद यानी खुश, बताएं राज तुमको किस लिए हम शाद रहते हैं, हम ऐसे शेर कहते हैं जो सबको याद रहते हैं। बताएं राज तुमको, मैसर भाई, बताएं राज तुमको किस लिए हम शाद रहते हैं, हम ऐसे शेर कहते हैं जो सबको याद रहते हैं।
वाह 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 वाह। हम ऐसे शेर कहते हैं।
मैं मेरी जंबील मेरी जंबील से सबसे कीमती शेर दे रहा हूं, एक आवाज भी मत निकालना, मेरा ये शेर की लाश पे पैर रखना होगा अगर ये आवाज निकली तो। कि अब अगला शेर पढ़ता हूं कि बताएं राज तुमको किस लिए हम शाद रहते हैं, हम ऐसे शेर कहते हैं जो सबको याद रहते हैं। मैं जब तक पढ़ूंगा ये ट्रेन जाएगी। हम ऐसे शेर कहते हैं जो सबको याद रहते हैं, जो सबको याद रहते हैं। गलत है, कब्र की मिट्टी में सब हो जाते हैं मिट्टी। गलत है, कब्र की मिट्टी में सब हो जाते हैं मिट्टी, खुदा के नेक बंदे तो सदा आबाद रहते हैं।
गलत है, कब्र की मिट्टी में सब हो जाते हैं मिट्टी।
वाह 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 वाह।
खुदा के नेक बंदे तो सदा आबाद रहते हैं, सदा आबाद रहते हैं, सदा आबाद रहते हैं।
हामिद भाई जिंदाबाद। क्या क्या शेर सुना रहे हो यार, वाह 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 वाह।
छोटी बहर की एक ghazal सुनाता हूँ। छोटी बहर मतलब बहुत छोटा सा मिसरा कि ये चाहतों का सिला नहीं है।
इरशाद। हाँ, ये चाहतों का सिला नहीं है
मैं ये पांच शेर पे अहलिया ने इल्म फन का मजमा बैठा है, आपकी तवज्जो चाहता हूँ।
जी।
ये बहुत छोटी बहर है, बहुत खूबसूरत से मज़ामीन इसमें अल्लाह ने रकम करवा दिए।
इरशाद इरशाद इरशाद।
ये चाहतों का सिला नहीं है,
क्या कहना,
ये चाहतों का सिला नहीं है,
वाह
वो देख कर भी रुका नहीं है।
हाँ वाह,
ये चाहतों का सिला नहीं है, वो देख कर भी रुका नहीं है, वो देख कर भी रुका नहीं है।
वो देखकर भी रुका नहीं है।
बहुत हंसी है किसी की आंखें। नहीं बेटे, सानी मिश्रा बिल्कुल खिलाफ जो आप सोच रहे हैं। मैंने मुआशरे का बिगाड़ अल्लाह ने मुझसे कहलवाया सानी सुनना, और अगर ये सानी मिश्रा आपको चौंकाए तो दाद आप चौंकाने वाली देना कि सब चौंक जाए कि ये क्या हुआ। ये चाहतों का सिला नहीं है, वो देख कर भी रुका नहीं है, वो देख कर भी रुका नहीं है। बहुत हंसी है किसी की आंखें, बस एक कमी है हया नहीं।
वाह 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 वाह। बहुत हंसी है किसी की आंखें, बस एक कमी है हया नहीं है। अरे वाह, जबरदस्त।
अलीगढ़ से नासिर सर की भी मोहब्बतें मिलती है मुझे। नासिर सर कहीं हो तो मैं उनको सलाम करता हूँ। ये चाहतों का सिला नहीं है, वो देख कर भी रुका नहीं है। बहुत हंसी है किसी की आंखें, बस एक कमी है हया नहीं है, हया नहीं है। बताए मुझको वो दिल की बातें, अभी वो इतना खुला नहीं है। बताए मुझको वो दिल की बातें, अभी वो इतना खुला नहीं है, अभी वो इतना खुला नहीं है। उड़ेंगे जी भर के फिर कभी हम, अभी मुआफिक फजा नहीं है। हजरत ये चार शेर पूरी रफ्तार से मैं पढ़ता हूँ और पांचवा शेर हर mushaira में तोहफा देता हूँ, ये सब जानते हैं। तो चार शेर सुनिएगा और पांचवा शेर मैं आपको तोहफा देके जाऊंगा कि ये चाहतों का सिला नहीं है, वो देखकर भी रुका नहीं है। बहुत हंसी है किसी की आंखें, बस एक कमी है हया नहीं है। बताए मुझको वो दिल की बातें, अभी वो इतना खुला नहीं है, अभी वो इतना खुला नहीं है, अभी वो इतना खुला नहीं है। उड़ेंगे जी भर के फिर कभी हम, अभी मुआफिक फजा नहीं है, अभी मुआफिक फजा नहीं है। हर एक दर पर जलील होगा जो उसके दर पर झुका नहीं है।